तो दोस्तों टाटा IPL 2024 से जुड़ी कई बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। जी हाँ दोस्तों, इनमें से कुछ अपडेट जो कि चेन्नई सुपर किंग से भी जुड़ा हुआ है, इसके अलावा बता दें कुछ और टीमों से भी खबर जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों उन सभी बड़ी खबरों के बारे में पूरे डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारा चैनल जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम IPL से जुड़ी हर एक छोटी बड़ी अपडेट लाते रहते हैं। तो दोस्तों बात करें जो सबसे बड़ा खबर निकल के आ रहा है मथीशा पथिराना से। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि मथीशा पथिराना जो कि अभी बांग्लादेश में है और वहाँ श्रीलंका की तरफ से टी ट्वेंटी मुकाबला खेल रहे हैं, लेकिन जो दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला हुआ था उसमें अपना पूरा ओवर भी नहीं कर पाए थे, फिर से उन्हें क्रैम्प आया था। जी हाँ दोस्तों, यह बेहद ही अलार्मिंग चीज़ है, क्योंकि दूसरी बार है जो कि सीरीज में उन्हें क्रैम्प आया था, पहला भी मुकाबला में आया था और दूसरा मुकाबले में भी आया, यानी कि उनका फिटनेस लेवल उतना अच्छा तो नहीं है, नहीं तो बार बार उन्हें क्रैम्प नहीं आता, जो कि यह चेन्नई सुपर किंग के लिए भी बेहद ही चिंता की बात है। मथीशा पथिराना बेहद ही अहम खिलाड़ी है चेन्नई सुपर किंग के लिए और उनका फिट रहना भी अहम जरूरी है। इसके अलावा बता दें कि मुस्तफिजुर रहमान को लेकर भी बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि मुस्तफिजुर रहमान जो कि 20 मार्च को ज्वाइन करने वाले हैं ऑफिशियली रूप से चेन्नई सुपर किंग को चेन्नई में। जी हाँ दोस्तों, यह बेहद ही बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है मुस्तफिजुर रहमान को लेकर IPL 2024 से। इसके अलावा एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है। जी हाँ दोस्तों, शिवम दुबे के इंजरी को लेकर खबर है। बता दें कि शिवम दुबे को लेकर जो इंजरी के लेकर खबर आ रही है वह बेहतर खबर है। जी हाँ दोस्तों, खबर यह है कि IPL 2024 का जो पहला मुकाबला है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और चेन्नई सुपर किंग के बीच 22 मार्च को, वह मुकाबला खेल सकते हैं शिवम दुबे। बता दें कि अभी शिवम दुबे का फॉर्म भी बेहतरीन है, ऐसे में चेन्नई सुपर किंग के लिए बेहद ही अहम खिलाड़ी बन जाते हैं IPL 2024 में। वहीं बता दें कि और एक और बड़ा अपडेट निकल के आ रहा है दिनेश कार्तिक को लेकर। जी हाँ दोस्तों, बता दें कि दिनेश कार्तिक रिटायरमेंट का ऐलान कर चुके हैं। आरसीबी की तरफ से IPL 2024 में जब खेलेंगे तो उनका आखिरी सीजन रहने वाला है IPL का। इसके बाद से IPL में कभी भी खेलते हुए नजर नहीं आने वाले हैं दिनेश कार्तिक। जी हाँ दोस्तों, बेहद ही बड़ी खबर है। दिनेश कार्तिक एक बेहद ही अहम खिलाड़ी रहे हैं, टीम इंडिया का हो या फिर IPL का। IPL में हमेशा से कई टीमों में चेंज किया और बेहतर परफॉर्मेंस भी की है, लेकिन अब हमें IPL 2024 के बाद से दिनेश कार्तिक नजर नहीं आने वाले हैं। तो दोस्तों यह कुछ बड़ी अपडेट जो कि निकल के आ रहा था IPL से, सीएसके से। आपका क्या रहा है इन बड़ी खबरों को लेकर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक ले मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में।